Hello students, so welcome to the Gator Academy और आप अभी देख रहे हैं छोटी मोटी स्टोरी मीन्स छोटी मोटीवेशनल स्टोरी स्टीक है So आज हम देखेंगे एक और स्टोरी है ना मतलब देखेंगे क्या होता है स्टोरी में So बहुत पहले की बात है जब मोबाइल ओबाइल नहीं था इंटरनेट इंटरनेट नहीं था तो एकदम राजा महराजा वाली बात है ठीक है So एक राजा दूसरे राजा पर आक्रमान करने वाला था ठीक है उसकी बांडरी पर आक्रमान करने वाला था तो पहले बीकुपत चर रहते थे रह राइजंसी ना पहले की रह एजंसी एजंसी तो वो लुपत चर कैसे भेजं तो क्या आदमी भेज आते थे खोडे पे आदमी याप फिर वह इघल विखे जाते थे ठीक अब लंबा रस्ता जा करना था तो रस्ते में क्या वाँ उसके गोडे का कील निकल गया ना गोडे की नाल लगी रहती हो तक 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 आवाज करता है तो लगा रहती है तो उसका एक पहुच जाता हूं करना यह तो फिर इसको ठीक कर वा लोंगा करते व्यत्ति पहले पहुच जाता हूं राजा के पास जरूरी संदेश है तो वह इग्नॉर कर देता है कि किला निकला है तो छोटी बात समझता है आगे गोडे की नाल रहती है वह गोडा गिर जाता है और वह जो ले जा रहा था सि तो राजा तक खबर नहीं पहुंच पाती और वह राजा हार जाता है तो इससे क्या क्या हम को सिक्षा मिलती कई बार आपकी चोटी-चोटी-चोटी-चीजे जिनको आप इग्नोर कर देते हो वह आगे जाके बहुत बड़ा नुक्सान कर देती आपका ठीक है अगर वह ठीक क सही समय पर आजा पास पहुंच भी जाता या फोड़ा सार देवह वह आंइंट कर देज पाता ना चीजे चीज चेंज हो सकती थी एकर वह चोटी-चीज को उगनोर नहीं करता हो उसको इंपॉंटएंस देता इसलिए कई आपके एक्सान के लिए घान के लिए इंपॉर्ट तोटी हैं मगर जरूरी हैं ठीक है कई बार हम इसको इगनोर करते हैं वह इसकी कारण हम काफी हमारा rank affect होता है ठीक है सो आगे हम देखेंगे next story okay students